भारतिय जन्ता पार्टी यानि BJP सुबाद चंद्र बोस की विचार धारख खिलाफ काम कर रही है और मैं भारतिय जन्ता पार्टी से इस्तिफा दे रहा हूं मैं यह नहीं कह रहा हूं बल्कि सुबाद चंद्र बोस के पोत्र यानि पोत्ते कह रहे हैं नमस्कार मिरा नाम है नवीन कुमार नंदर और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक भारती जंता पार्टी बहुत बड़े बड़े दावे तो करती है जंता के सामने जाती है और कहती है जो तमाम महापुरुश है उनके बताए गए मारगों पर लगातार बीजेपी चल रही है लेकिन सुबाद चंद्र बोस के पोते का बहुत बड़ा आरोप भारती जंता पार्टी पर है आरोप लगाते हुए उन्होंने भारती जंता पार्टी को अपना त्याग पत्र सौप दिया उन्होंने साथ तोर पे कहा 2016 में उन्हें लगा था नरेंद्र मोदी के नितृत में हमारा देश तरक्की करेगा उन्हें उम्मीद ही कि नरेंद्र मोदी देश के लिए कोहिनूर साबित होंगी लेकिन ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई दी रहा है रिटार्ड आईये सूर प्रताप सिंग ने टूइट किया उन्होंने लिखा सुभाष चंद्र बोस के पोते चंद्र कुमार बोस ने बीजेपी से इस्तिफा दिया साथ ही नड़ा जी का धागा भी खोल दिया बीजेपी सुभाष की विचार धारा के विर्द्ध है यानि खिलाफ है सुनिए लगता है बड़ो बड़ो के सिर से छद्र राष्ट वात की खुमारी यहीं से उतर रही है महौल बदल रहा है लेकिन गोदी टीवी इसे नहीं दिखाएगा और टीवी वाले इसे दिखाएंगे ही क्यों क्योंकि भारती जनता पाइटे की किरकिरी हो जाएगी इसे लिए टीवी वाले खामोश हो जाएगे गुर्परीत गैरी है यह लिखते है इस एक अकेले ने पूरी भाजपा की पोल खोल दी सुबाद चंद्र बोश के प्रपोत्र चंद कुमार बोश में भाजपा छोड़ते हुए ऐसी बाते कह दी है आप सुनकर हैरान हो जाएंगे मुझे नहीं लगता चंद्र कुमार बोश की इस बयान के बाद भाजपा के पास कुछ कहने सुनने को होगा आप सोचिए कि कितना बड़ा आरोप भारती जनता पार्टी के उपर लगाया है जो सुबाद चंद्र बोश के पोते हैं चंद्र कुमार बोश ने बोलता है हिंदुस्तान ने एक ट्वीट किया है आपकी स्ट्र ने पर एक ट्वीट है नेता जी सुबाद चंद्र बोश के पर पोते ने कहा बीजेपी की राजनी ती सभ धर्म को एक साथ करने की नहीं है यानि बीजेपी लोगों को लड़ाती है BJP धर्म की बात करती है लेकिन BJP यह नहीं चाहती सभी धर्म के लोग एक साथ चले क्योंकि यहाँ पर धर्मों को लगातार तोड़ा जारा धर्म किसाब से लोगों को देखा जारा है जैसे आपको मैं अगर उदहरण के लिए बताऊँ हमारे देश में कोई मुसल्मान होता है अगर आरोपी है तो टीवी वाले इसमें जिहाद खोचते है उसमें खोजा जाता है कि आतंकवादी है उसमें खोजा जाता पाकिस्तान से क्या कनेक्शन है लेकिन ब्रेज भूसरसिंग जैसे लोग कितने भी बड़े अपराद को अन्जाम देते है कोई भी आरोप उनके उपर लगता है तो कहा जाता है यह आरोप निराधार है यह लोग निर्दोश हैं बेगुना है अगर मुसल्मान कोई अपराद करता है उसे आतंकवादी जिहादी शाबित करने की कोशिश की जाती है लेकिन जिस तरीके सी नेता जी के परपोते का बयान आया है उन्होंने वीजेपी से इस्तीफा दिया है इससे साफ यह साबित होता है कि नेता जी सुबाद चंद्रवोस हमारे देश में लोग कितने आदर के साथ कितने गर्व के साथ नाम लेते है और उनके पर पोते चंद्रकुमार बोस को बहुत उम्मीदे थी कि भारती जन्ता पार्टी नया भारत बनाएगी सुबाद चंद्रवोस के सपनों का भारत बनाएगी और ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है एंडी टीवी ने एक आर्टिकल लिखा है नेता जी सुबाद चंद्रवोस के पोते चंद्रकुमार बोस ने बुद्वार को है कहते हुए बीजे पिस्तिफा दे दिया पार्टि ने नेता जी के दिख्षकोर को परचारिद करने के ववादे पूरे नहीं किये चंद्रवोस 2016 में भाजपा में शामिल हुए थे और उन्होंने दो बार भाजपा के टिकर में चुना हो लड़ा था वहाँ 2016 में विधान सभा चुना 2019 में लोग सभा चुना हो लड़े थी उन्होंने कहा जब मैं भाजपा में शामिल हुआ था तो मुझे से वादा किया गया था मुझे नेता जी सुबाज चंद्रवोस और सरत चंद्रवोस की समावेशे विचारधारा का परचार करने की अनुमत ही दी जाएगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ बोस को 2016 में भाजपा की पश्चिम मंगा लिकाई का उपाध्यक्ष निक्त किया गया था लेकिन 2020 में उन्हें जो है की पत से हटा दिया गया जो संगठन है उसमें बदलाव किये गये थे और इसके अलाम उन्होंने भाजपा के राष्ट्री अध्यक जेपी नडड़ा को लिखे अपने त्याकपत्र में कहा तब मेरी चर्चा भाजपा के साथ बोस बंधुओं नेता जी और उनके बड़े भाई शरत चंद्र बोस जो स्वातंत्रता से नानी थे कि समावेसी विचारधारा पर केंद्री थी तब और बाद में भी मेरी समझे ही रही कि मैं इस विचारधारा को भाजपा के मंचबक पूरे देश में परचारी करूंगा त्याकपत में कहा गया धर्म जाति और पंत से परे सभी समधायों को भारती के रूप में एक जूट करने की नेताजी की विचाधारा का प्रचार करने के प्रात्मिक उद्देश के साथ भाजपा के धांचे के भीतर आजाद हिंद मोर्चा बनाने का भी निर्णे लिया गया लेकिन वे प्रचार कर पाएं मैं सुवा चंद्र बोष के विचारों करदेश को जं आ नहीं पहुचा पाएं क्योंकि भारते जनता पार्टी सुवाज चंदर बोश की जो विचार थी उसे खिलाफ काम कर रही है और इसलिए उन्होंने इस्तीफा भारते जनता पारिटी से दे दिया अगर कहीं जो बोश हैं चंदर कुमार बोश अगर कॉंगरस में होते हैं अगर उन्होंने कॉंग्रेस इस्तीफा दिया होता तो क्या होता अब तक बवाल मच गया होता अब तक कॉंग्रेस को नाज़ाने क्या क्या बोला जाता या पोजीजितन की जो पायर्टियां है उस पायर्टियों में चंद्रकुमार बोस होते और इस्तीफा दिये होते और यह नहीं बोल पा रहे हैं इस वीडियो में इतना ही लेकिम पूरी वीडियो को लेकर के आप का सुचते हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर पताईएगा शुक्रिया